नमस्कार दोस्तों, Pious Astro में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या कभी आपने ऐसा महसूस किया है कि साल में दो एक महीने आपके खराब जाते हैं? ऐसा क्यों होता है? जानने के लिए वीडियो पूरा देखिएगा। साथ ही हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि गुरु वक्री होने के कारण आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालते हैं। उनतीस जुलाई दो हज़ार बाईस से गुरु वक्री हो रहे हैं, वह बारह राशियों पर क्या प्रभाव डालेंगे यह भी बताएंगे। नवग्रहों में गुरुदेव बृहस्पति सबसे बड़े और प्रभावशाली माने गए हैं। गुरु को शुभ ग्रह के रूप में मान्यता प्राप्त है। गुरु को शुभता, सत्यता, न्याय, सद्गुण व सुख देने वाला ग्रह कहा गया है। इस ग्रह को कुंडली में दूसरे, नवे, पांचवें, दसवें और ग्यारहवें भाव का कारक माना जाता है। ज्योतिष के अनुसार बृहस्पति पुनर्वसु, विशाखा और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र का स्वामी होता है। हर साल बारह महीने में चार महीने गुरु वक्री रहते हैं और लगभग एक मास अस्त रहते हैं। बृहस्पति देव एक राशि में लगभग एक वर्ष तक रहते हैं और बारह राशियों का चक्र लगभग बारह साल में पूरा करते हैं। गुरुदेव बृहस्पति के कारण ही कुंभ का मेला लगता है। आपने एक कहावत तो सुनी होगी, बारह बरस में कूड़े के ढेर पर भी बाहर आती है, या बारह बरस में तो घूरे के भी दिन बदलते हैं। ये दिन बदलने वाली बात बृहस्पति के कारण ही होती है। कुंडली में बृहस्पति चाहे कितना भी बुरा क्यों ना हो, लेकिन किसी न किसी भाव में बैठकर वो आपको लाभ जरूर देते हैं। बारह सालों में एक बार वो किसी ऐसे भाव में बैठते हैं जो आपको लाभ दे रहा होता है और बस वही साल आपका हिट कर जाता है, उसी साल आप तरक्की प्राप्त कर लेते हैं। ऐसे ही साल भर में गुरु कभी ना कभी ऐसी स्थिति में आता है, जब वह अस्त होगा तब आपको लाभ दे जाएगा, जब वह मार्गी होगा तब आपको लाभ दे जाएगा, या जब वह वक्री होगा तब भी आपको लाभ दे सकता है। जिस तरह वह फायदा कराता है इसी तरह उसका कुछ नेगेटिव इफेक्ट भी पड़ता है, जो साल के दो एक महीने लगभग रहता ही है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बृहस्पति से प्रभावित व्यक्ति कफ प्रवृत्ति के होते हैं। ये लोग थोड़े मोटे थुलथुली शरीर के होते हैं। इनकी आवाज भारी होती है और आंखें भूरी या सुनहरे रंग की होती हैं। बाल भी लगभग ऐसे ही होते हैं, यानी थोड़े हल्के होते हैं। बृहस्पति से प्रभावित व्यक्ति धार्मिक, आस्थावान, दार्शनिक, विज्ञान में रुचि रखने वाला और सत्यनिष्ठ होता है। उदाहरण के लिए आप स्वामी विवेकानंद के चित्र को देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि बृहस्पति प्रभावित व्यक्ति कैसा होता है। कुंडली में बृहस्पति से पंचम, सप्तम और नवम भाव पर पूर्ण दृष्टि रखता है, जहां पर भी यह बैठा हो। बृहस्पति की दृष्टि जिन भावों पर पड़ती है उनसे संबंधित उत्तम फल मिलता है, लेकिन जिस भाव में बैठ जाता है, कई लोगों का मत है कि उस भाव को खराब कर देता है या उस भाव से हानि करता है। इसका ठीक विपरीत शनि के साथ क्या होता है, उसकी दृष्टि बुरी होती है, लेकिन जिस भाव में वो बैठ जाता है उसका लाभ करता है। धनु और मीन में बृहस्पति योग कारक होते हैं। इस स्थिति में होने के बावजूद जिस भाव में होते हैं उन भावों पर दृष्टि डालने से लाभ प्रदान करते हैं। कन्या एवं मिथुन राशि वालों के लिए, या ऐसा कहें कि कन्या और मिथुन लग्न वालों के लिए यह बाधक होते हैं। जब शनि वक्री होता है तो नौकरी, व्यवसाय और काम धंधे से जुड़ी हुई परेशानियां पैदा करता है, यानी थोड़ा ही हानि देता है। और यदि बृहस्पति वक्री होता है तो मांगलिक कार्यों में देरी कराता है या फिर मांगलिक कार्यों में खर्चा बहुत ज्यादा कराएगा। यदि किसी की कुंडली में गुरु वक्री है, ऐसी स्थिति में बुरा नहीं होता, लेकिन उसे अत्यधिक साहसी बनाता है। ऐसे लोगों को गुरु दैवीय शक्ति तो प्रदान करता है, क्योंकि गुरु शुभ ग्रह है। अगर वो वक्री होगा तो भी लाभ देगा। जिस भाव में गुरु वक्री होगा उस भाव से रिलेटेड जोखिम, यानी उस भाव से संबंधित जोखिम बढ़ाने में मदद करता है। जैसे अगर वह चौथे भाव से संबंधित है या चौथे भाव में वक्री हो गया है तो गुरु व्यक्ति के अंदर अपने सुख को सैक्रिफाइस करने की शक्ति दे देता है, जिसके कारण उसके घर वाले परेशान रहते हैं। सेकंड हाउस में वक्री हो गया तो घर वालों को कभी भी छोड़ के जा सकता है, मतलब निर्मोही बना देगा। एक बार ये भी समझ लेते हैं कि वक्री होता क्या है। वक्र मतलब तिरछा, टेढ़ा, और वक्री मतलब तिरछा या टेढ़ा या धीमा चलने वाला या उल्टा चलने वाला। सौर मंडल में कोई ग्रह उल्टा नहीं चलेगा, वो अपने पथ के अनुसार ही चलेगा। तो फिर वो वक्री कैसे हो जाता है? आपने देखा होगा कि आप किसी ट्रेन में जा रहे हैं और आपके साथ कोई दूसरी ट्रेन चल रही है और अचानक आपकी ट्रेन तेज हो जाए तो ऐसा लगता है जैसे दूसरी ट्रेन पीछे जा रही है। बस यही इफेक्ट होता है पृथ्वी और बृहस्पति के बीच। अपने वक्र पथ के कारण दोनों की रफ्तार अलग अलग है। कुछ ऐसी स्थिति आती है जब पृथ्वी थोड़ा तेज चलने लगती है और बृहस्पति धीमा चलता हुआ महसूस होता है। ऐसा साल में चार महीने हर बार होता है। तो इसी को गुरु का वक्री हो जाना कहते हैं। ऐसे ही शनि भी वक्री होता है और अन्य ग्रह भी ऐसे ही वक्री होते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि सूर्य चंद्र कभी वक्री नहीं होते और राहु और केतु हमेशा वक्री ही होते हैं। हमने राहु और केतु पर एक एक वीडियो बनाई है, यदि आप चाहें तो उसे जाकर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अभी यहाँ आपको कुछ उपाय बताए जा रहे हैं जो लगभग सभी राशियों के लिए एक जैसे ही होते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि गुरु आपको नुकसान दे रहा है तो आप इन उपायों को कर सकते हैं। पहला उपाय जो शनि और गुरु दोनों के लिए है, पीपल के वृक्ष पर रोज सूर्योदय के बाद जल चढ़ाएं और सात परिक्रमा करें। व्यक्ति को चने, चीनी, घी और बेसन के लड्डुओं का सेवन करना चाहिए। घर में पीले रंग के फूल का पौधा लगाना चाहिए। भगवान विष्णु के मंदिर में जाकर पूजा करनी चाहिए। ब्राह्मण या जरूरतमंदों को पैसे या सामग्री दान करनी चाहिए। नहाते समय नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल, पीली सरसों, शहद मिलाकर स्नान कर लेना चाहिए। उसके बाद स्वच्छ जल से खुद को स्नान करना चाहिए और स्नान करते समय गुरु के मंत्र का जाप करना चाहिए। या तो आप ओम गुम गुरुवे नमः का जाप कर सकते हैं या फिर ओम ग्राम ग्रोम ग्रह सह गुरुवे नमः का जाप कर सकते हैं। गुरु यदि शुभ भाव का स्वामी है तो आपको पुखराज या उसका उपरत्न सुनहला पहनना चाहिए। हमने सुनहला रत्न पर एक वीडियो बनाई है जिसका आप लाभ उठा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि गुरु शुभ नहीं है तो ऐसी स्थिति में आपको पीले अन्न, पीले वस्त्र, फूल, हल्दी, पुस्तक इत्यादि दान करना चाहिए। दान या तो आप मंदिर में करें या फिर अपने गुरु को करें। यदि आप भक्ति मार्गी हैं और पूजा कर सकते हैं तो यह सबसे उत्तम होता है। आप गुरु के किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं, या तो ओम गुम गुरुवे नमः या फिर ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः का नित्य जाप कर सकते हैं। इसकी तीन माला, पांच माला या फिर सोलह माला का जाप किया जा सकता है। यह बहुत उत्तम उपाय है। आइए अब बारह राशियों में गुरु का क्या प्रभाव होने वाला है इन एक सौ अट्ठाईस दिन तक, यानी उनतीस जुलाई दो हज़ार बाईस शुक्रवार के दिन सुबह एक बजकर तैंतीस मिनट पर meen rashi में vakri guru हो जाएंगे और चौबीस नवंबर दो हज़ार बाईस पे फिर से मार्गी हो जाएंगे। इसकी शुरुआत मेष राशि से करते हैं। मेष राशि अग्नि तत्व की राशि है। मेष राशि के जातकों के लिए बृहस्पति नवे और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। यह meen rashi में बारहवें भाव में स्थित है और वक्री है। इस दौरान जातकों का झुकाव आध्यात्मिकता की ओर थोड़ा ज्यादा होगा, खर्चे थोड़े ज्यादा होंगे। नौकरी करने वाले लोगों को कार्यस्थल पर दबाव का सामना करना पड़ेगा और इस दौरान वो अपने आप को असंतुष्ट महसूस करेंगे। बड़े अधिकारियों के साथ संबंध थोड़े अच्छे नहीं रहेंगे। हो सकता है कि इन्हें जबरन तबादला यानी बिना मर्जी का ट्रांसफर झेलना पड़े।
व्यवसायियों के बारे में यदि हम बात करें तो यह समय थोड़ा कठिन होगा। इसमें खर्चे ज्यादा होंगे और कमाई कम होगी। साझेदारी में भी थोड़ी दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप लोगों को गुरु का उपाय करना बहुत जरूरी है। व्यक्तिगत जीवन में भी आपको थोड़ी सी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। जीवन साथी से मतभेद हो सकते हैं। स्वास्थ्य की दृष्टि से यदि बात करें तो मोटापा, थकान और पेट से जुड़ी हुई समस्या आपको परेशान कर सकती है। बुजुर्ग व्यक्तियों के स्वास्थ्य के लिए यह समय ठीक नहीं है। ऐसे समय में आपको ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः का जाप करना चाहिए। वृषभ राशि। वृषभ राशि पृथ्वी तत्व की राशि होती है। वृषभ राशि के जातकों के लिए बृहस्पति आठवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। यह उनके ग्यारहवें भाव में वक्री है, इसलिए इस दौरान कार्य में बाधाएं आ सकती है। देरी से धन प्राप्त होगा, लेकिन हाँ, यह भी हो सकता है कि इनको अप्रत्याशित रूप से धन प्राप्त हो जाए। नौकरी की यदि हम बात करें तो थोड़ी सी रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, जिसके कारण आपको यह महसूस होगा कि कुछ हो नहीं रहा है, लेकिन नीचे कुछ ना कुछ चल रहा होगा। यदि पदोन्नति मिलने वाली है तो हो सकता है कि उसमें देरी हो या फिर आपको लाभ में कमी महसूस हो। अगर आप खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो नो प्रॉफिट नो लॉस पे छूट जाएंगे। साझेदारी में समस्या हो सकती है, नई साझेदारी सोच समझ कर करें। आर्थिक रूप से देखा जाए तो यह समय धन कमाने के लिए ठीक है, परंतु खर्चे भी पूरे रहेंगे। खर्चे करेंगे तो हो सकता है कि आपको पैसे भी मिले। व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो अपने अहंकार को कंट्रोल में रखिएगा, क्योंकि आपके अहंकार के कारण जीवन साथी से नोकझोंक हो सकती है। स्वास्थ्य की दृष्टि से बात करें तो एलर्जी, जुकाम, पैरों में दर्द, मानसिक तनाव या घबराहट जैसी समस्या आपको परेशान कर सकती है। इसलिए सलाह दी जाती है कि योग व्यायाम जरूर करें और साथ ही सप्ताह में एक दिन व्रत रखें। वह दिन अगर बृहस्पतिवार का होगा तो सबसे उत्तम है। मिथुन राशि। वायु तत्व की मिथुन राशि वाले जातकों के लिए बृहस्पति सातवें और दसवें भाव के स्वामी होते हैं। वे दसवें भाव में वक्री अवस्था में है, जिसके कारण करियर से जुड़ी हुई समस्याएं आ सकती है। यदि हम नौकरी के बारे में बात करें तो विकास थोड़ा धीमी गति से होगा। कर्मचारियों के साथ संबंधों में समस्या आ सकती है, वो आपका फायदा उठाने की कोशिश करेंगे और नौकरी बदलने का ख्याल आपके मन में बार बार आएगा। यदि आप खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो व्यवसाय थोड़ा धीमी गति से चलेगा। उम्मीद जितना लाभ आपको नहीं मिलेगा, परेशानियों का सामना भी करना पड़ेगा। और नया व्यापार शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं तो प्रयास करके कुछ समय बाद करें। आर्थिक रूप से हानि की आशंका है लेकिन बहुत अधिक नहीं, और गलत निर्णय हो गया तो ज्यादा भी हो सकते हैं। खर्चे को नियंत्रण में रखें और सही ढंग से निर्णय लेने के लिए किसी की मदद लें। व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो जीवन साथी से थोड़े बहुत वाद विवाद हो सकते हैं, लेकिन वो सुलझ जाएंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से आप अपने ऊपर फिजूल खर्ची करेंगे, हालांकि आपका स्वास्थ्य ठीक रहने वाला है। कर्क राशि, जल तत्व की कर्क राशि के लिए गुरुदेव बृहस्पति छठे और नौवें भाव के स्वामी होते हैं। वह नौवें भाव में वक्री है तो भाग्य के भाव में वक्री है, जिसके कारण नौकरी पेशे में नए अवसर मिलेंगे और पदोन्नति का लाभ मिल सकता है, मतलब प्रमोशन हो सकता है। अगर खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो यह आपके लिए बहुत अच्छा होगा। नया व्यवसाय शुरू करने के लिए यही समय है। इस दौरान आप धार्मिक यात्रा करेंगे, जीवन साथी से आपके संबंध मधुर बनेंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से सर्दी या छोटा मोटी समस्याएं आपको परेशान कर सकती है, वैसे आप चुस्त तंदुरुस्त बने रहेंगे। यदि आप कोई उपाय करना चाहते हैं तो शनि का उपाय करें। सिंह राशि, अग्नि तत्व की सिंह राशि में गुरुदेव बृहस्पति पांचवें और आठवें भाव के स्वामी होते हैं। नौकरी के बारे में यदि बात की जाए तो थोड़ा सा माहौल व्यस्त रहेगा, काम का दबाव आप पे थोड़ा ज्यादा रहेगा। इसके कारण हो सकता है कि आप थोड़े से अस्त व्यस्त भी हो जाए, यानी काम को सही समय पे न निपटा पाए। सिंह राशि के व्यवसायियों के बारे में यदि बात की जाए तो ज्यादा लाभ नहीं होगा तो ज्यादा हानि भी नहीं होगी। यह समय सम तरीके से निपटाना होगा। काम का प्रेशर इन लोगों पर भी ज्यादा होगा और हो सकता है कि जितना काम करे उसके हिसाब से परिणाम न निकल के आए। शेयर बाजार में या पैतृक संपत्ति से लाभ की संभावना बनी रहेगी। जीवन साथी के साथ तो ठीक रहेगा, लेकिन बच्चों की पढ़ाई से लेकर आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है या फिर उनका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। आपके स्वास्थ्य के बारे में बात की जाए तो वैसे वह ठीक रहेगा, लेकिन एलर्जी की संभावना आपको बन सकती है। इसलिए आपको ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः का एक सौ आठ बार जाप करना चाहिए। कन्या राशि, पृथ्वी तत्व की राशि कन्या में देवगुरु बृहस्पति चौथे और सातवें भाव के स्वामी होते हैं। यह सातवें भाव में ही वक्री है। नौकरी या व्यवसाय दोनों के बारे में ही बात करें तो आपको काम तो आएगा, लेकिन आपको अंदर से खुशी महसूस नहीं होगी, आपको फील नहीं आएगा और कुछ ना कुछ सूनापन महसूस होगा। आर्थिक रूप से कमाई के स्रोत तो खुलेंगे, लेकिन हो सकता है कि आपको ये लगे कि यार इससे यहां से ज्यादा पैसे आने चाहिए थे। स्वास्थ्य की दृष्टि से बात की जाए तो त्वचा संबंधित समस्या आपको परेशान कर सकती है, थोड़ा बहुत एलर्जी, सर्दी जुकाम आदि आपको परेशान करेगा। भगवान शिव की उपासना करना आपके लिए सर्वोत्तम है। तुला राशि, वायु तत्व की राशि तुला में गुरुदेव बृहस्पति तीसरे और छठे भाव के स्वामी होते हैं। नौकरी के बारे में यदि बात की जाए तो कार्यस्थल पर थोड़ा दबाव आप पर बना रहेगा। आपकी कड़ी मेहनत को नजरअंदाज कर दिया जाएगा। आपको पदोन्नति थोड़ी विलंब से मिल सकती है। नौकरी के साथ साथ व्यवसाय में भी कुछ ऐसा ही रहने वाला है। लाभ आपको मिलेगा, लेकिन यहाँ क्या है कि कभी खुशी और कभी गम जैसी स्थिति बनी रहेगी, जिसके कारण कभी लाभ और कभी हानि होने की संभावना बनी रहेंगी। आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो खर्चे बैलेंस करने में ही ज्यादातर समय आपका निकल जाएगा। व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो जीवन साथी से वाद विवाद होने की संभावना बन सकती है। उनके दृष्टिकोण को समझने का प्रयास करें और थोड़ा समय उनसे दूर बिताएं तो आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा। स्वास्थ्य के लिहाज से जंघाओं, पिंडलियां या फिर पैरों में दर्द की शिकायत आपको हो सकती है। कुछ ऐसी समस्या हो सकती है जिससे आपको अपने भाई बहन या बच्चों पर पैसे खर्च करने पड़े। आपको इस समय अपने प्रियजनों का खास ख्याल रखने की जरूरत है। ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः या ओम बृहस्पतये नमः का जाप करेंगे तो बहुत ही लाभकारी होगा। वृश्चिक राशि जल तत्व की राशि है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बृहस्पति दूसरे और पांचवें भाव के स्वामी होते हैं और पांचवें भाव में यह वक्री है। जैसा कि हम जानते हैं कि पांचवा भाव संतान, शिक्षा या प्रेम का भाव कहा जाता है। नौकरी पेशा लोगों को वाहवाही तो मिलेगी, लेकिन पैसे का लाभ मिलने की संभावना कम है। पदोन्नति होगी, लेकिन मनचाही पदोन्नति नहीं होगी। यदि आप खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो थोड़ी बहुत निराशा का सामना करना पड़ सकता है, परंतु आर्थिक रूप से धन का प्रवाह ठीक होगा, आपके खर्चे पूरे हो जाएंगे। भविष्य में निवेश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जीवन साथी से ओवरऑल अच्छी बनी रहेगी, बस बच्चों के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। धनु राशि। धनु राशि अग्नि तत्व राशि है। धनु राशि के जातकों के लिए गुरुदेव बृहस्पति प्रथम और चौथे भाव के स्वामी है और चौथे भाव में वक्री है। नौकरी पेशा के बारे में बात की जाए तो ऐसे व्यक्ति थोड़ा तनाव महसूस करेंगे, साथ ही सहकर्मियों से झगड़ा भी हो सकता है, लेकिन वो इतना बड़ा नहीं होगा, तू तू मैं मैं तक ही सीमित हो जाएगा। अगर आप खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो इस अवधि में आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है, किसी पार्टी के साथ आपका झगड़ा हो सकता है। आर्थिक रूप से आमदनी के लिए यह समय थोड़ा ठीक नहीं है, थोड़ा मुश्किल जरूर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप अपने खर्चे मीट नहीं कर पाएंगे। आपके खर्चे बराबर मीट हो जाएंगे, मतलब खर्चे बराबर चलते रहेंगे। व्यक्तिगत जीवन में रिश्तेदारों के साथ कोई दिक्कत हो सकती है, बाकी पत्नी और बच्चों के साथ अच्छा रहेगा। तबीयत में गिराव आएगा, इसलिए तबीयत का खास ध्यान रखें।
मकर राशि। मकर राशि पृथ्वी तत्व की राशि होती है। गुरुदेव बृहस्पति इसके तीसरे और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस समय गुरुदेव बृहस्पति तीसरे भाव में वक्री है। नौकरी की बात की जाए तो इस समय आपके वरिष्ठ यानी सीनियर से थोड़ी समस्या आपको हो सकती है। हो सकता है कि उनसे आपकी कोई तू तू मैं मैं हो जाए। हाँ, जूनियर से आपके संबंध बड़े अच्छे रहेंगे। यदि आप व्यवसायी हैं तो थोड़ी सी साझेदारी में ध्यान रखिएगा, क्योंकि साझेदारी में ही गड़बड़ हो सकती है। बाकी व्यवसाय ठीक रहेगा। आर्थिक स्थिति से कमाई और बचत दोनों के योग ठीक ठाक है। व्यक्तिगत जीवन के बारे में बात करें तो भाई बहन से आपके संबंध अच्छे होंगे। बड़े भाई बड़े बहनों से संबंध बनाकर रखिएगा, क्योंकि उनसे बिगड़ने की संभावना है। जीवन साथी से थोड़े बहुत झगड़ों के साथ जीवन सुख में रहेगा। सर्दी जुकाम जैसी समस्या आपको परेशान कर सकती है। स्किन रिलेटेड एलर्जी भी हो सकती है। आपको चोट लग सकती है, इसलिए अपने शरीर का खास ध्यान रखिएगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए बृहस्पति दूसरे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं और इस समय दूसरे भाव में वक्री है। नौकरी के बारे में यदि बात की जाए तो बड़े लोगों से आपके संबंध अच्छे रहेंगे। आपका प्रदर्शन बहुत बेहतर होगा और सकारात्मक रहेगा। अगर खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो आपके कस्टमर्स के साथ आपके रिलेशनशिप अच्छे होंगे और सुधरेंगे। हो सकता है कि कोई कस्टमर इस स्थिति का फायदा उठाए और आपको नुकसान पहुंचा सके, लेकिन कुल मिलाकर आर्थिक रूप से यह अवधि ज्यादा बुरी नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं यह आपको लाभ देकर ही जाएगी। खर्चे आपके पूरे होते रहेंगे और पर्याप्त धनोपार्जन भी होगा। व्यक्तिगत जीवन के बारे में बात करें तो हो सकता है कि आपके जीवन साथी के साथ आपके संबंध थोड़े से अच्छे ना रहे। बच्चों का खास ध्यान रखिएगा। आंख से संबंधित संक्रमण आपको परेशान कर सकता है, इसलिए आंखों का खास ख्याल रखें। जल तत्व meen rashi में गुरुदेव बृहस्पति लग्न और दसवें भाव के स्वामी होते हैं। इस समय वह लग्न में ही वक्री है। अगर नौकरी के बारे में बात की जाए तो कार्यस्थल पर माहौल में बदलाव हो सकता है। इस समय वरिष्ठ यानी सीनियर्स के साथ आपके वाद विवाद हो सकते हैं। आपके जूनियर्स आपसे थोड़े कटे रहेंगे। यदि व्यवसाय की बात की जाए तो लाभ और हानि दोनों ही होने की पूरी संभावना है। मतलब अगर आप विदेश से संबंधित कोई काम करते हैं तो वहां से रिजल्ट आपको सकारात्मक प्राप्त होंगे। आर्थिक रूप से कुल मिलाकर आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया जैसा हाल रहने वाला है। व्यक्तिगत जीवन की यदि बात करें तो जीवन साथी से थोड़ी बहुत समस्याएं हो सकती हैं। अगर आप अपने व्यवहार को नम्र रखें तो कोई समस्या नहीं होगी। स्वास्थ्य के लिहाज से सर्दी और पाचन संबंधी समस्या आपको परेशान कर सकती है। स्पेशली सरदर्द भी आपको इस दौरान परेशान करेगा, इसलिए अपने खान पान में विशेष ध्यान रखें। यदि आपको ऐसा लगता है कि देवगुरु बृहस्पति आपकी मदद नहीं कर रहे हैं तो शुरू में कुछ उपाय बताए गए हैं जिनको करके आप लाभ ले सकते हैं।
धन्यवाद दोस्तों, हम इसी तरह काम की जानकारी लाते रहेंगे।